Hello guys, welcome my YouTube channel. आप सब कैसे हैं? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। ऐसे ही अच्छे रहना, स्वस्थ रहना, मस्त रहना। ये देखिए मैंने स्पॉन्ज तैयार कर लिए हैं। बहुत लोग मुझे कमेंट कर रहे थे कि दीदी आपने स्पॉन्ज तैयार कैसे करते हैं, उसका वीडियोस बनाइए करके। तो ये वीडियो देखिए एंड तक, आप ज़रूर जानेंगे कि ये कैसा स्पॉन्ज मैं बेक की कैसा बनाती हूँ, ठीक है। तो वो तो हम मैं ना वीडियो के एंड पे बताऊँगी। सबसे पहले हम ना Cake बेक कर लिए हैं, ठंडा हो गया है। आज मेरे को बहुत सारे ऑर्डर्स थे, जैसे कि आपने फर्स्ट वीडियो देखा, ये देखिए थ्री टेयर वाला ये जो Cake देख रहे हैं ये फर्स्ट वीडियो था। अभी ना लाइन से दो तीन वीडियोस आएगी, थोड़ी लेट अपलोड होगी। ये चार तारीख है जून का और चार तारीख को मैं ये Cake बना रही हूँ। बहुत प्यारा Cake है, वीडियो लास्ट तक देखिएगा और हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाइएगा, एक प्यारा सा लाइक कर दीजिए और ना रेड हार्ट ज़रूर सेंड करिएगा ना, <laughs> मुझे बहुत अच्छा लगेगा। और ऐसी हमारे वीडियो देखते रहिए। Thank you watching my videos, end तक देखिएगा। हाँ, और जो जो सब्सक्राइब कर लिए हैं उसको दिल से thank you, और जो नहीं किया है प्लीज़ जाकर कर लीजिए ना, और आपको भी फिर से thank you. तो चलिए Cake का आइसिंग करते हैं। सबसे पहले बहुत लोग मेरे को पूछते हैं कि sugar serum कैसे बनाते हैं दीदी, तो sugar serum कैसे बनाते हैं ये पहले जान लेते हैं। एक कप पानी पे दो चम्मच शक्कर डालते हैं, फिर जिस भी फ्लेवर का हम Cake बना रहे हैं वो डालते हैं, क्रश बोलते हैं, ठीक है। तो उस मैं पाइनएप्पल का बना रही हूँ तो पाइनएप्पल का ना हल्का सा डाली हूँ।
अब हम आइसिंग कर रहे हैं।
अब आइसिंग कर रही हूँ और।
थ्री लेयर्स मैंने कट कर लिए हैं, sugar serum से अच्छे से सोप कर लिए हैं। और ना सुगम sugar serum,
चाहे Cake हमें तुरंत ऑर्डर मिले, एक घंटा पहले मिले या चार घंटा पहले मिले या एक दो दिन पहले मिले, हमें ना sugar serum डालना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसी से ही ना हमारा Cake बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनती है और टेस्ट आती है उसी से ही। विदाउट उसके बनाओगे तो Cake उतना अच्छा नहीं लगेगा जितना अच्छा sugar serum से लगता है। तो sugar serum बहुत इंपॉर्टेंट है Cake के लिए, तो ये डालना मत भूलिएगा। ये देखिए हमने पाइनएप्पल फ्लेवर्स पे बनाए हैं और इस Cake का रिव्यू भी आई है, तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा, उसका रिव्यू भी बताऊंगी। और ये Cake ना हमारे गांव से नहीं है, धवलपुर से है और हमारे गांव से ना दस बारह किलोमीटर आगे है शायद। हाँ, तो वहाँ से उन लोग कार में आए थे, तीनों भाई बहन Cake लेने आए थे और मेरे से मिले भी कि बोले हम भैया भाभी से मिलाओ ना, तो फिर मैं गई बाहर, उनसे बात की, बहुत अच्छा लगा। वो बोल रही थी कि मेरे यूट्यूब देखते हैं, बता रही थी आना ना भाभी आपका यूट्यूब देखती हूँ, आप तो बहुत घूमते रहते हो, आना हमारे यहाँ कभी ऐसे करके। मैं बोली ठीक है आऊँगी करके। तो कोई बोल देते हैं ना, मेरे से मिलते हैं और यूट्यूब के बारे में जिक्र करते हैं कि मैं आपका यूट्यूब व्लॉग देखती हूँ, वीडियोस देखती हूँ, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो वीडियो एंड तक देखिएगा, उनका रिव्यू भी दिखाऊंगी, ठीक है, क्या है, कैसा रिव्यू आया। ये Cake ना Purple color पे बनेगा और इस पे उन्होंने बोला है कि हिंदी पे बेटी लिखना है, तो इसमें हम बेटी भी लिख देंगे। बाकी आप वीडियो एंड तक देखिएगा। और आप सब बोलते हैं कि स्पॉन्ज कैसे तैयार करते हैं, तो वीडियो के एंड पे देखिएगा हम स्पॉन्ज कैसे तैयार करते हैं वो भी बता दूंगी। बाकी ना मेरे पास ना तीन चार वीडियोस अपलोड है स्पॉन्ज कैसे तैयार करते हैं क्या क्या उसमें लगता है, इसका मैं वीडियोस बनाई हूँ। और मुझे बहुत लोग कमेंट करते हैं इंस्टाग्राम पे कि दीदी मैंने आपका वीडियोस देखकर Cake बनाना सीखा है, आपको ही देख देख कर मैं Cake बनाती हूँ करके। तो मुझे इतना अच्छा लगा ना, इतना अच्छा फील हुआ कि वाह, मेरा वीडियोस देख देख कर भी कोई सीख रहे हैं, बना रहे हैं। तो चलो मैं ज़्यादा नहीं तो थोड़ा तो बहुत मेरे को ना बहुत अच्छा फील होता है कोई मुझे देखकर सीख रहा है Cake बनाने। उसका Cake का स्क्रीनशॉट भी डालूँगी ना, देखना हम मैं उनसे इंस्टा पे बात की थी, ये देखो इस तरह से हमने बात किए थे और वो बताई कि दीदी आपका देखकर मैं Cake बनाई हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगा और ये उनका बनाया हुआ Cake है। आप सब बताना आप सबको कैसा लगा और आप भी क्या हमारा वीडियोस देखकर सीखते हैं तो प्लीज़ जल्दी से कमेंट करके मुझे बताई, बता दीजिए, मुझे बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। तो हमने आइसिंग कर लिए हैं। अब आइसिंग करने के बाद ना मैं थोड़ा देर पाँच दस मिनट के लिए ना फ्रिज पे रखती हूँ, फुल आइसिंग नहीं करती हूँ। इस तरह से प्लेटें साफ़ करके मैं फ्रिज पर रख देती हूँ। अब ये देखिए हमारे फ्रिज पर खूब सारा Cake है गाइस, ये देखिए खूब सारा Cake. अब इसे हम बनाएंगे। देखिए सभी को मैं ना क्रम कोट कर कर फ्रिज पे रख देती हूँ, फिर आइसिंग कर कर हम सभी को फ्रिज पे रख दिए थे। उसके बाद ये देख रहे हैं आप, ये है हमारा Cake. और मैं इसका ना वीडियोस बनाना भूल गई थी, एक्चुअली मैं कैमरा ऑन करना भूल गई थी। <laughs> मोबाइल तो रखा था स्टैंड पे ही, लेकिन ना मैं ऑन करना भूल गई थी कैमरा। तो मैं वो कलर कर ली थी, Purple color नीचे को की थी, मैं डायरेक्ट कलर नहीं की थी क्रीम पे, मैं Purple color का ना पॉलीथीन पे Purple color डाली थी, उसके बाद वाइट क्रीम डाली, उसके बाद नीचे तीन लाइन मैंने ना Purple color का क्रीम का कि ऊपर वाइट वाला, तो इस तरह से मैंने उसके Cake पे डिज़ाइन था वो ना एक्चुअली मुझे फ़ोटोज़ भेजे थे, इस तरह से फ़ोटो था उनका, सेम वैसे ही बनाना था। तो Purple color पे ना उसका फ्लावर्स था, तो मैं दो तीन फ्लावर्स बना दी थी। मेरे को लगा था दो ऊपर फ्लावर है नीचे एक है, और मैं कम फ्लावर बना ली थी। बाद में फ़ोटो देखी तो टोटल उस पर छः फ्लावर्स थे। तो फिर मैंने इस तरह से और फ्लावर्स बनाई वाइट क्रीम से, और Purple color ना डाल दी, वाइट कलर डाली, उसके बाद फुसफुस कलर डाल दी, तो उसका कलर थोड़ा ना अलग आ गया था। और मुझे बहुत अच्छा लग रहा था colour combination. Purple color cake पे भी बहुत अच्छा लगता है। वैसे तीन चार बार हो गया मुझे Purple color का ऑर्डर्स आते Cake के लिए, ठीक है। अब ये देखिए हमारा फाइनल लुक इस तरह से है हमारा Cake का लुक। आप सबको कैसा लगा? अच्छा लग रहा है ना? नीचे का Purple color देखो फुसफुस कलर का है तो उसका कलर अलग दिख रहा है और ऊपर का अच्छा लग रहा था ना, है ना। और बेटी भी मेरे हस्बैंड बहुत प्यारा लिख दिए हैं हिंदी पे, उनका राइटिंग अच्छा है तो वो हिंदी पे लिखे हैं, बहुत खूबसूरत लग रहा है। इस तरह से छोटे वाइट बॉल थे और बड़ा वाला वाइट बॉल भी था, तो इस तरह से मैं लगा दी। और Cake की लुक देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ना। अगर आप हमारे गांव से हैं या आसपास से हैं तो प्लीज़ ऑर्डर करिए।
हाँ और आप टेस्टी केक लेकर जाइए। तो बताती हूँ कस्टमर का रिव्यू कैसा था। कस्टमर ने हमको मैसेज किए हैं कि भाभी टेस्ट सबको बहुत अच्छा लगा ऐसा करके। तो उसको भी thank you. Next time फिर से हमें केक ऑर्डर दीजिएगा और आसपास आपके आप पड़ोसियों को भी बोलिएगा कि यहाँ केक मिलता है, फ्रेश केक एक बार ट्राई करें, है ना। तो ये देखिए, ये था उनका मैसेज। आप सबको कैसा लगा बताना ना, पढ़ लीजिए। <laughs> और अच्छा लगा तो लाइक करके जाइए, शेयर कर दीजिए। ऐसी वीडियोस देखते रहिए, तो छोटा मोटा टिप्स देते जाऊंगी, बताते जाऊंगी, फिर आप भी केक अच्छे से बनाते जाइएगा। और ये केक मैंने थ्री हंड्रेड पे सेल किए थे, स्पार्कल भी वो लेकर गई थी तो दो बीस रुपये उसका हुआ था, तो टोटल हो गया था तीन सौ बीस रुपये का केक था। आप सबको कैसा लगा बताना, क्या मैं कम चार्ज की या ज़्यादा चार्ज की, कमेंट में बताना ना, आपकी कमेंट की इंतज़ार रहेगी।
तो गाइस अब बारी है स्पॉन्ज तैयार कैसे करते हैं उसे बताने की। तो सबसे पहले तो ग्राम्स में लेंगे तो 180 ग्राम हमें प्रीमिक्स लेना है। कप पे लेंगे तो जैसे कि 250 एमएल वाला जो कप आता है ना, उस पर आप एक कप ले लीजिए प्रीमिक्स। उसके बाद दो चम्मच जो सबसे बड़ा वाला चम्मच आता है ना, दो चम्मच तेल डालिए और पानी अपने हिसाब से डालिए। जैसे कि हम इडली का बैटर बनाते हैं, पकौड़ा का बैटर बनाते हैं, इस तरह से आप उसका बैटर तैयार कर लीजिए। फिर अवन पे डाल दीजिए, अवन नहीं है तो कढ़ाई पे डालिए या फिर तवे पर भी बना लीजिए, ठीक है। तीस मिनट के लिए, तीनों पे तीस मिनट के लिए होता है, ठीक है। और टेम्परेचर रहेगा एक सौ साठ डिग्री सेल्सियस पे रहेगा अवन पे। और तवे पे करेंगे तो गैस को पूरा लो करके करना है तीस मिनट तक, और कढ़ाई से करेंगे तो भी पूरा लो करना है गैस को, ठीक है, फ्लेम को, तब हमारी केक बेक हो जाएगी। तो इस तरह से हमारी केक बेक होती है। आप सबको कैसा लगा बताना ना। स्पेशली जो मेरे को कमेंट किए थे ना इंस्टाग्राम में, उसके लिए मैं बताई थी ये स्पॉन्ज कैसे तैयार करते हैं, ये तीन चीज़ों से बनता है करके। तो आप ये वीडियो देख रहे हैं तो मुझे कमेंट करके बताना, ठीक है, कि हाँ मैं जान गई दीदी, <laughs> अब फिर से अच्छे से बनाऊंगी करके।